उत्म जी तो ऐसे मिनने थोड़ा सा ना कन्फ्यूजन बढ़ता हूँ और निविशक जो है आप है जो ट्रेडर ने थोड़े पशोपेश में चले जाते हैं क्योंकि आप कहा रहे हैं कि चार्ट्स कमजोरी हैं रिलाइंस जब 2300 के आसपस था तो लोगोंने कहा कि बड़ा सस्ता है 2400 हो गया इस जिफ बैंक 1500 के था वो 1500 के नीचे आ गया साड़े 900 का ऐसे से बैंक था 900 हो गया तो सर सवाल यह है कि फिर खरीदे क्या कहीं हो ऐसी कोई चीज है कि जो आपको सस्ती दिख रही हो जहां पर बहुत डिस्टॉर्शन नहीं हो वो हैलाइट करना चाहेंगे आप देखिए लोग Warren Buffet style of investing की बात करते हैं जहां पर 5-10 साल का व्यू लोग रखते हैं बट मेरा यह मानना है कि अभी जिस तरह का जमाना है कि अगर आप 3 मेहना और 6 मेहना को समान लें तो आपने अच्छा काम किया है और अभी से अगले में तक में 24 तक काफी इवेंट्स है त उसके बाद हम एक next 5-year का view market के लिए लेंगे और देखिए सस्ता मेंगा इस market में कुछ नहीं होता है क्योंकि जिस तरह की तेजी हमने mid caps or small caps में देखी you know expensive became more and more expensive in many of the mid caps or small caps और हर तरह की justification हो रही थी I think खराब बजार में एक ही चीज आप कर सकते हो आप top quality में रहिए आप industry leader और industry challenger के साथ रहिए और liquid stocks में रहिए और उन शेरों में रहिए जहां पर institutional interest काफी strong है और उन शेरों में रहिए जो underperform नहीं किये माने जो अच्छे time पर जो नहीं चले उसको खराब time में मत रखिए I mean clear example है Reliance और SDFC bank का जो अच्छे time पर participate ही नहीं किये तो खराब time में तो चले नहीं सकते हैं तो अच्छे शेरों में रहिए strong शेरों में रहिए top 100 में रहिए mid cap small cap में अभी bottom fishing मत कीजे क्योंकि उसमें जो पागलपन हमने देखी उसके बाद ये जो correction अभी चालू है या भी रहेगा अभी कुछ हफ्तों या हो सकता है कुछ मेहनों तक रहे तो वहा अगर आप pharma index को देखे और IT index को देखे IT index में तो पिछली 4-5-0 में काफी weakness आ चुकी है बट अगर आप बड़े stocks को देखे Infosys TCS वो अभी भी खड़े हैं बाकी stocks में काफी weakness आई है बट overall अगर आप देखे relative performance के हिसाब से तो defensives में IT और pharma they should stand out और commitment यहां पर ही बना के side में हैं तो weakness मेरे साब से जारी रहेगा reliance जो energy sector को lead करता है उसका chart तो all along खराब रहा है तो वो lower end of range पे है अगर 2200-2250 का level break करता है तो और weakness आ सकती है और तो पिछले जो star performance थे capital goods, metals, real estate, infrastructure, mid cap, small caps यह सब में अभी correction जारी है क्योंकि इसमें इतनी बड़ी तेजी आय थी जब आती है तो हमें लगता है कि इमीडेटली घूम जाएगा हो सकता है कि इस बार इमीडेटली नहीं घूमें